नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
चतरा में आज cm Hemant 300 करोड़ की योजनाओं का करेंगे शुभारंभ। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन आज चतरा आएंगे। इस दौरान वे जिले को 300 करोड़ के विकास योजनाओं की सौगात देंगे। इसको लेकर जिला प्रशासन ने तैयारियां पूरी कर ली है। बता दें, जवाहर नेहरू स्टेडियम में लाभुकों के बीच सीएम परिसंपत्तियों को बांटेंगे। इस दौरान उनके साथ ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, सांसद सुनील सिंह, हजारीबाग सांसद जयंत सिन्हा, बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद समेत कई नेता शिरकत करेंगे। मुख्यमंत्री कार्यक्रम से विभिन्न विभागों के योजनाओं का उद्घाटन, शिलान्यास भी करेंगे। मुख्यमंत्री के कार्यक्रम को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। डीसी अबू इमरान, एसपी राकेश रंजन लगातार तैयारियों का जायजा ले रहे हैं। 22 को गोड्डा टाटानगर साप्ताहिक ट्रेन का उद्घाटन। रेलवे ने Jharkhand के यात्रियों को दीपावली और छठ का उपहार दे दिया है। गोड्डा से टाटानगर के बीच चलने वाली साप्ताहिक ट्रेन का 22 अक्टूबर को उद्घाटन है। 24 अक्टूबर से गोड्डा व 25 से टाटानगर से हर हफ्ते ट्रेन चलेंगी। जल्द ही इस ट्रेन में टिकटों की बुकिंग भी शुरू हो जाएगी। इस ट्रेन के चलने से धनबाद से गोड्डा और टाटानगर के लिए अब तीन ट्रेनें मिल जाएंगी। 22 को चलने वाली ट्रेन स्पेशल बनकर गोड्डा से टाटानगर तक जाएगी। वहीं गोड्डा से दोपहर एक बजे खुलकर देर रात एक बजकर तीस मिनट पर धनबाद और सुबह तीन बजकर बीस मिनट पर बोकारो और सुबह सात बजे टाटानगर पहुंचेगी। इस ट्रेन में भी यात्री सफर कर सकेंगे। बता दें, गोड्डा से चलने वाली ट्रेन पोडयाहाट, हंसडीहा, मांदर हिल, बाराहाट, भागलपुर, सुल्तानगंज, बरियारपुर, जमालपुर, अभयपुर होते हुए इन सभी स्टेशनों पर ट्रेन रुकेंगी। आदिवासी बचाओ विचार सम्मेलन 27 को Ranchi में। आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष और मयूरभंज के पूर्व भाजपा सांसद रहे सालखन मुर्मू सरना धर्मकोड के मुद्दे पर भुवनेश्वर, कोलकाता व Ranchi में सफल रैली से उत्साहित हैं। अब वे Ranchi में 27 अक्टूबर को आदिवासी बचाओ विचार सम्मेलन करने जा रहे हैं। Ranchi में 18 अक्टूबर को सरना धर्म कोड के मुद्दे पर जनसभा करने से पहले सेंगेल की रैली सभा 30 सितंबर को कोलकाता और 20 सितंबर को उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में रैली कर चुके हैं। बता दें, सालखन कहते हैं कि आज आदिवासियों के चारों तरफ अस्तित्व, पहचान और हिस्सेदारी लूटने मिटने का खतरा मंडरा रहा है। जैसे कुर्मी महतो का एसटी बनने का प्रयास, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का झुनझुना, स्थानीय लोगों के लंबित नियोजन का मामला, सरना धर्म कोड मान्यता का मामला आदि मुद्दे हैं। इसके साथ ही आदिवासी समाज में राजनीतिक कुपोषण, राजनीतिक भ्रष्टाचार का चलन, मुद्दा की जगह मुद्रा का हावी रहना, आपसी संवाद की कमी आदि चिंता के संदर्भ है।
शादी का झांसा देकर पलामू के सिपाही ने Ranchi की विधवा महिला का किया यौन शोषण। पलामू पुलिस के एक जवान पर राजधानी Ranchi की विधवा महिला गंभीर आरोप लगाई है। विधवा महिला जवान पर शादी का झांसा देकर शारीरिक शोषण करने का दावा कर रही है। आरोपित के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए न्याय की गुहार महिला थाना से लगा रही है। बता दें, मेदिनीनगर महिला थाना में पीड़ित ने जवान के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। मिली जानकारी के अनुसार आरोपित लेस्लीगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत धनगांव निवासी संतोष कुमार पासवान पलामू पुलिस में है। पीड़िता ने थाना को बताया है कि उसकी मुलाकात जवान से लंबे समय पहले हुई थी। पहले दोस्ती हुई और रिश्ता प्यार में बदला। जवान ने विधवा महिला को शादी का झांसा दिया। उसने महिला के साथ कई बार शारीरिक संबंध भी बनाया। Jharkhand में बारिश के आसार। Jharkhand के सभी हिस्सों में लौटते मानसून का असर दिख रहा है। वहीं बंगाल की खाड़ी में बन रहे चक्रवात ने वर्षा के आसार को बढ़ा दिया है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi से प्राप्त जानकारी के अनुसार 27 अक्टूबर तक राजधानी Ranchi समेत दक्षिणी व मध्य Jharkhand के सभी हिस्सों में हल्की व मध्य दर्जे की बारिश होने का पूर्वानुमान किया गया। बताया गया है कि अब की बार दिवाली के दिन भी राजधानी के आसपास में बादल छाए रहेंगे और 25 से 27 अक्टूबर तक तेज वर्षा के आसार हैं। ऐसे में मौसम विभाग ने आमजनों को सचेत रहने की सलाह भी दी है। Jharkhand में 9 नवंबर से मतदाता सूची में जुड़वाए नाम। Jharkhand में मतदाता सूची विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम 9 नवंबर से शुरू होगा। इस कार्यक्रम के तहत 8 दिसंबर तक दावा एवं आपत्तियां प्राप्त की जाएंगी। इस दौरान सभी अर्हता प्राप्त व्यक्तियों का निबंधन मतदाता सूची में सुनिश्चित कराया जाएगा। इस अवधि में मतदान केंद्रों पर 12 एवं 13 नवंबर तथा 19 एवं 20 नवंबर को विशेष कैंप लगाया जाएगा। इसके अलावा शहर के सभी अपार्टमेंट हाउसिंग सोसाइटी में 9 नवंबर से 15 नवंबर तक, गांव देहात के सभी प्लस टू विद्यालयों में 16 नवंबर से 22 नवंबर तक तथा राज्य के सभी महाविद्यालय में एवं विश्वविद्यालयों में 23 नवंबर से 29 नवंबर तक विशेष अभियान चलाकर अर्हता प्राप्त व्यक्तियों का मतदाता सूची में निबंधन कराया जाएगा। डिग्री बेचने वाले निजी विश्वविद्यालय में होगी ईडी की छापेमारी। ईडी ने राज्य के निजी विश्वविद्यालय में बड़े पैमाने पर मिली भ्रष्टाचार और अनियमितता की शिकायतों के मद्देनजर रिपोर्ट मांगी है। ईडी को विभिन्न स्तरों से शिकायत मिल गई है कि राज्य में संचालित हो रहे निजी विश्वविद्यालयों में काफ़ी भ्रष्टाचार है। निजी विश्वविद्यालयों की संचालन की प्रक्रिया पारदर्शी नहीं है। नामांकन लेने संबंधी समान नियम नहीं है। यहाँ छात्रों को डिग्री बगैर परीक्षा के ही प्रदान कर दी जाती है। ईडी को मिली शिकायतों में निजी विश्वविद्यालय में व्याप्त अनियमितता को लेकर कार्रवाई की मांग की गई है। ईडी ने इस पत्र के आधार पर आंतरिक रिपोर्ट मांगते हुए कहा है कि इसे जल्द से जल्द प्रेषित किया जाए ताकि मनी लॉन्ड्रिंग अधिनियम के तहत कार्रवाई की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा सके।
पारा शिक्षकों को समझौता से ज़्यादा नहीं मिलेगा सचिव। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने मंगलवार को पारा शिक्षकों से दो टूक कहा है कि उनके साथ समझौता में जिन मांगों पर सहमति बनी है, उन्हें निश्चित रूप से पारा शिक्षकों को दिया जाएगा। समझौते के अलावा उन्हें कुछ नहीं मिलेगा। उन्होंने पारा शिक्षकों के एक गुट Jharkhand राज्य प्रशिक्षित सहायक अध्यापक संघ के प्रतिनिधिमंडल से स्पष्ट रूप से कहा है कि किसी नई मांग पर सरकार विचार नहीं करेगी। उन्होंने कहा है कि पारा शिक्षक वेतन मांग की मांग नहीं करे, क्योंकि समझौता में यह अंकित नहीं है। वेतनमान की मांग करना समझौता का उल्लंघन है। सचिव ने पारा शिक्षकों से यह भी कहा है कि यदि वे समझौता का उल्लंघन करते हैं तो सरकार भी समझौता को लेकर पीछे हट सकती है। छोटी और बड़ी दीपावली 24 अक्टूबर को। रोशनी के त्यौहार दीपावली में अब महज चार दिन बचे हैं। ऐसे में लोगों ने अपने घरों के साथ दुकानों और गोदाम का रंग रोगन कराने के साथ साथ साफ सफाई भी शुरू कर दी है। बता दें, शहर में धनतेरस को लेकर बाजार पूरी तरह पट चुका है। गोल्फ ग्राउंड स्थित खड़ेश्वरी मंदिर के पुजारी राकेश पांडे के अनुसार इस बार दीपावली पर विशेष संयोग बन रहा है। नरक चतुर्थी यानी छोटी दीपावली और बड़ी दीपावली एक साथ मनाई जाएगी। ऐसे तो दीपावली से दो दिन पूर्व धनतेरस मनाया जाता है, उसके बाद छोटी दीपावली और फिर अगले दिन बड़ी दीपावली मनाई जाती है। लेकिन इस बार छोटी और बड़ी दीपावली एक साथ 24 अक्टूबर को मनाई जाएगी। धनतेरस 23 अक्टूबर को मनाया जाएगा। 24 अक्टूबर की शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से अमावस्या तिथि प्रारंभ होगी, जो 25 अक्टूबर को शाम चार बजकर उन्नीस मिनट पर समाप्त होगी। जेएसएससी में सात सौ सैंतीस पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने Jharkhand औद्योगिक सेवा संवर्ग के सात सौ सैंतीस पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 17 नवंबर है। उन्नीस नवंबर तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा। वहीं 22 नवंबर से 24 नवंबर तक आवेदन पत्र में संशोधन करने के लिए पुनः लिंक खोला जाएगा। बता दें, बैकलॉग व नियमित रिक्तियों के दोनों विज्ञापनों के लिए अर्हता प्राप्त अभ्यर्थी एक साथ आवेदन करेंगे। दोनों विज्ञापन के लिए आवेदन करने की स्थिति में एक ही परीक्षा शुल्क देय होगा। Jharkhand औद्योगिक सेवा संवर्ग के सात सौ सैंतीस पदों पर नियुक्ति के लिए 18 अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं। इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 17 नवंबर है। मल्लिकार्जुन की जीत पर कांग्रेसियों में जश्न। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष निर्वाचित होने पर मल्लिकार्जुन खड़गे को धनबाद से भी ढेरों शुभकामनाएं मिल रही है। धनबाद जिले के कांग्रेसियों में हर्ष का माहौल है। सभी अपने अपने तरीकों से शुभकामनाएं देने में लगे हुए हैं। बता दें, जिला कांग्रेस कमेटी से लेकर विधायक तक इंटरनेट मीडिया के माध्यम से खड़गे को बधाई और शुभकामनाएं दे रहे हैं। धनबाद डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी ने अपने ट्विटर हैंडल पर खड़गे को बधाई दी है। यह भी लिखा है कि हमें पूरी उम्मीद है कि उनके अनुभव का लाभ कांग्रेस संगठन को मिलेगा और उनके कुशल नेतृत्व में कांग्रेस नए मुकाम हासिल करेगी, वह संगठन को और मजबूती मिलेगी।
उन्नीस से 23 नवंबर तक सभी जिलों में बीजेपी का धरना प्रदर्शन। Jharkhand में भ्रष्टाचार के खिलाफ भाजपा 19 से 23 नवंबर तक Jharkhand में जोरदार आंदोलन करेगी। पाँच दिनों में भाजपा राज्य के सभी जिला मुख्यालय और 260 प्रखंडों में धरना प्रदर्शन करेगी। प्रखंड कार्यालयों का काम भी ठप कराया जाएगा। प्रदेश भाजपा के सभी सांसद, विधायक, कोर कमेटी सदस्य, कार्य समिति सदस्य और पार्टी के पदाधिकारी प्रखंड में होने वाले धरना प्रदर्शन में प्रतिनिधित्व करेंगे। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह जानकारी दी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.